हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीष आपका स्वागत करता हूं knowledge TV पर। आज हम बात करेंगे ड्राइंग के दूसरे पार्ट की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा ड्राइंग के बारे में कुछ और बातें। ओके, तो शुरू करते हैं। जैसा कि आप इस ड्राइंग में देख रहे हैं, ये देखने में बहुत आसान लग रही है, लेकिन बहुत से फ्रेंड्स ऐसे होंगे जो इसको देख के समझ नहीं पा रहे होंगे कि इसकी डायमेंशन किस तरह के दे रखी हैं और ये कैसा है। लेकिन जब आप ये वीडियो देखोगे तो आप आसानी से बता पाओगे कि इसमें कौन-कौन सी डायमेंशन कैसे कैसे हैं, इसकी थिकनेस, हाइट और जो ये होल दिखाई दे रहे हैं इनकी रेडियस, डाया, सब कुछ। ओके, ये एक ही ड्राइंग को यहाँ पे तीन सेक्शन में बताया गया है। एक ड्राइंग तो आप देख रहे हैं जो थ्री डी में है, जिसमें कोई डायमेंशंस नहीं दिखा रखी हैं, और बाकी जो तीन सेक्शन है उनको मैंने अलग-अलग नाम दे दिया है ए बी सी। ये एक एक करके बताता हूँ आपको। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सेक्शन ए, जो कि इसका फ्रंट व्यू है। फ्रंट सेक्शन ए के साथ साथ मैंने इसका थ्री डी व्यू भी रख लिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। जैसे कि आप देख रहे हैं सबसे नीचे जो डायमेंशन दी हुई है पॉइंट फाइव जीरो, ये सारी डायमेंशंस हम एम एम में लेके चलते हैं, एम एम में है। अगर इंचेज में होंगे तो आपको ड्राइंग में मिल जाएगा कि ये वैल्यूज़ किस में है, ठीक है। तो अभी एम एम में हम ले रहे हैं। सबसे नीचे जो डायमेंशन है वो point five zero. Three D view में देखिए नीचे जो ये प्लेट दिखी हुई है, तल दिख रहा है इसका, इसकी जो मोटाई है वो है पॉइंट फाइव जीरो, यहाँ तक कि इसकी हाइट है वो है पॉइंट फाइव जीरो बेस से। ओके, उसके बाद जो हमारा सर्किल बन रहा है उसकी हाइट है देखिए वन पॉइंट सेवन फाइव सर्किल के सेंटर तक, जो ये जो बना हुआ है सिलेंड्रिकल पार्ट ऊपर उसके सेंटर से लेके और जो हमारा ये बेस है इसके यहाँ तक 1.75 हाइट है। ओके, और नेक्स्ट इधर देखिए ये जो रेडियस है साइड में दिख रहा है, आप थ्री डी व्यू में भी देखिए और इधर भी देखिए, ये रेडियस है पॉइंट फाइव की रेडियस है। ओके, और सेक्शन एक में, में देखिए हमें दो डाया दिए हुए हैं, एक डाया है पॉइंट फाइव जीरो का और एक डाया है वन एम एम का। ओके, तो जो वन एम एम डाया है ये हमारा जो थ्री डी व्यू में देखिए सिलेंड्रिकल जो दिख रहा है हमारा, उसका डाया है एक एम एम। उसके अंदर जो होल बना हुआ है वो है पॉइंट फाइव का। ओके, अब ये होल बना हुआ है इसके लिए भी अलग से दे रखा है सेक्शन सी में, उसमें आपको पता चल जाएगा। और ये थ्री डी व्यू में आप देख रहे हैं इसमें भी दिख रहा है कि ये होल है जो अलग से कलर दिख रहा है वाइट वाइट। ओके, और इसकी जो टोटल चौड़ाई दे रखी है, जो नीचे प्लेट जैसी दिख रही है आपको, इसकी पूरी चौड़ाई दे रखी है वो है दो एम एम। ओके, टोटल चौड़ाई दो एम एम। और एक साइड की जो एज है, मतलब जो सिलेंड्रिकल पार्ट हमारा दिख रहा है, उसकी विड्थ, उसकी चौड़ाई हम कैसे निकालें? तो जो टोटल विड्थ है उसमें से एक साइड की हमको दे रखी है पॉइंट फाइव, जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में, और दोनों साइड की हो जाएगी कितनी, एक एम एम। तो ये बची हुई विड्थ कितनी बची, एक एम एम। ओके, तो ये हो गया सेक्शन ए कंप्लीट। अब आपको पता चल गया कि ये जो प्लेट है नीचे, इसकी हाइट कितनी है, टोटल जो भी चीज़ें हैं वो सब पता चल गया। बात करते हैं सेक्शन बी की। सेक्शन बी में हमें इसका साइड व्यू दिखा रखा है, जैसा कि आप देख रहे हैं। साइड से जो इसकी चौड़ाई है वो है 1.5 mm। देखिए 1.5 mm जो इसकी साइड से विड्थ है वो फ्रंट विड्थ हमको सेक्शन ए में दे रखी थी, पता चल गया। और जो हमारा छोटा होल है जिसमें जो ये दिख रहा है सामने, ये है पॉइंट फाइव का, जो इस प्लेट पे बनना है ये है पॉइंट फाइव का, ठीक है, जो आर पार होगा इसमें दिखाया हुआ है। और जो नेक्स्ट है इसकी विड्थ किसकी, जिस पे सिलेंड्रिकल पार्ट टिका हुआ है ना, जो सिलेंडर बना हुआ है, ये जिस पे टिका हुआ है उसकी चौड़ाई, इस, ये इसकी जो डिस्टेंस है वो तो हमें पता चल गया था, ये सेक्शन ए में दे रखा था। लेकिन अब देखिए इसकी विड्थ है वो है पॉइंट फाइव, ठीक है। और जो ये सिलेंड्रिकल पार्ट है इसकी टोटल लेंथ जो ऊपर है, इसकी टोटल लेंथ, लेंथ या फिर से बोलोगे सिलेंडर की, वो लेंथ है वो है वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है।
लंबाई जिसे।
बात करते हैं सेक्शन सी की। सेक्शन सी में कोई भी डायमेंशन आपको दिखा नहीं रखी है, लेकिन इससे हमें काफ़ी कुछ पता चलता है। जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें जो नीचे वाला होल है उसके बारे में दिखा रखा है कि ये होल यहाँ प्लेट पे होने वाला है, जो पॉइंट फाइव का हमको सेक्शन बी में दिखा रखा था। और जो ऊपर सिलेंड्रिकल पार्ट है उसकी लेंथ यहाँ से दिख रही है कि जो छोटा वाला होल है पॉइंट फाइव का प्लेट में, उसके सेंटर तक इसकी लेंथ है सिलेंड्रिकल पार्ट की, और इसके बीच में पॉइंट फाइव का होल होने वाला है, जो भी इसमें दिखा रखा है आर पार होने वाला है, इसलिए ये सेक्शन सी दिखाया गया है। ओके, तो फ्रेंड आशा करता हूँ आपको ये ड्राइंग अच्छे से समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे नए वीडियोज़ की अपडेट पाने के लिए बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं।